अगर मैं आपसे ये कहूँ कि इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप अपनी पढ़ाई की स्पीड को तीन गुना तक ज़्यादा बढ़ा पाएंगे और आप जो आज एक चैप्टर पढ़ रहे हैं आप उसी टाइम में तीन चैप्टर पढ़ पाएंगे, तो क्या आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे? मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग इस वीडियो को पूरा देखेंगे और समझेंगे इस टेक्नोलॉजी को कि कैसे हम इसे, इस ट्रिक को अपने लिए यूज़ करके फ़ायदेमंद बना सकते हैं। जिस लॉकडाउन के टाइम पे हम लोगों का हर एक दिन एक जैसा बीत रहा है कि हम सोते हैं, फिर उठते हैं, फिर खाते हैं और फिर सो जाते हैं, वही शेड्यूल को तोड़ने के लिए आज हम ये वीडियो लाए हैं, क्योंकि आप लोग बहुत परेशान थे कि पढ़ाई अच्छे से हो नहीं पा रही है। यहाँ पर अनसर्टेनिटी आपके दिमाग में बनी हुई थी जो फालतू की बनी हुई है। यहाँ पर एग्जाम आपके लिए होंगे ही होंगे, तो आप उस चीज़ के निश्चिंत हो जाइए। टेलीग्राम का ग्रुप हमने बना दिया है, उसका लिंक हम आपको नीचे दे देंगे। यहाँ पर हम बात करेंगे कि तीन गुना आपकी स्टडीज़ को एनहेंस कैसे किया जाए। तो सबसे इम्पॉर्टेंट और सबसे पहली बात, इस वीडियो को पूरा देखना है हमें। और दूसरी बात कि जो यहाँ पर टेक्निक अपनाई जाएगी या बताई जाएगी उसको फॉलो करने की कोशिश करनी है। हो सकता है आपके लिए थोड़ा सा कठिन हो जाए वो, लेकिन उसको फॉलो करना है। अब हम सबसे पहले बात करते हैं कि आप अगर अपने उन टाइम को याद करें जब आप एग्ज़ाम देने गए थे। आप कोई भी एग्ज़ाम याद कर लीजिए, आप अपना बोर्ड एग्ज़ाम याद कर लीजिए ट्वेल्थ क्लास का, या आप अपना ग्रेजुएशन का एग्ज़ाम याद कर लीजिए, या आप अपने सेमेस्टर एग्ज़ाम्स याद कर लीजिए, या अपने क्लास के कोई भी एग्ज़ाम्स को याद कर लीजिए। आप याद करिए कि उन एग्ज़ाम से पहले वाले दिनों में आपकी जो पढ़ाई की परफॉर्मेंस थी वो बहुत अच्छी आती थी, कि आप एक ही दिन में ना जाने कितने ही पेज पढ़ जाते थे, एक ही दिन में दस दस चैप्टर पढ़ जाते थे, एक ही दिन में सौ सौ पेज पढ़ जाते थे, एक ही दिन में दो दो सौ पेज पढ़ जाते थे। वो आप पढ़ जाते थे, वो भी आप ही थे और अब भी आप ही हैं कि आप नहीं पढ़ पा रहे हैं। तो ऐसा क्या हो सकता है और क्या नहीं हो सकता है कि आप उसी स्पीड को अगर आप नॉर्मल लाइफ रूटीन में ले आएँ तो क्या आप ज़्यादा नहीं पढ़ पाएंगे? क्या एक ही दिन में आप ज़्यादा नहीं पढ़ पाएंगे? हम सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे आप लोगों से कि आप अपने उस माहौल को कैसे यहाँ पर लाएं और उस ट्रांजिशन के लिए आपको क्या करना है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एग्ज़ाम्स की। तो एग्ज़ाम में सबसे इंपॉर्टेंट आपकी बात क्या होती है, जब आप एग्ज़ाम देने जाते हैं तो आप एकदम बढ़िया नहा धो के तैयार होके जाते हैं। जाते हैं कि नहीं जाते हैं, या ऐसे ही मुंह उठा के चले देते हो कि हाँ चलो यार बाल भी बाद में कंघी करेंगे? नहीं, आप लोग बढ़िया नहा धो के तैयार होके जाते हैं, हाथों में घड़ी पहन के एकदम बढ़िया ड्रेस, वेल ड्रेस्ड होकर तैयार होकर जाते हैं कि हाँ आज तो अच्छे से एग्ज़ाम दे के आऊँगा। तो आपको कल सुबह उठते ही सबसे पहला काम यही करना है कि आप बढ़िया से वेल ड्रेस्ड होकर बैठ जाइए जैसे आप एग्ज़ाम के लिए बैठते हैं। अब एग्ज़ाम में आप ऐसे बेड के ऊपर बैठकर एग्ज़ाम नहीं देते हैं, बेड के ऊपर बैठ के आप एग्ज़ाम नहीं देते हैं, तो आपको बेड पर नहीं बैठना है, आपको बैठना है टेबल चेयर की कोशिश कीजिए कि व्यवस्था की जाए और टेबल चेयर पर बैठने की कोशिश कीजिए जैसे आप एग्ज़ाम डेज में नॉर्मली बैठते हैं।
अब आपको तीसरा काम ये करना है कि आपको घड़ी हाथ में बांधे रखनी है। घड़ी की मैंने बात आपको पहले भी कही थी, समय ही हमको सब कुछ सिखाता है और समय से ही हमें आगे बढ़ना है। एग्जाम में आपने देखा होगा कि जैसे आपको पाँच क्वेश्चन करने हैं तीन घंटे में, तो आप अपने टाइम को बांट लेते हो कि आधे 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 घंटे में मैं हर एक क्वेश्चन को करूँगा, पंद्रह मिनट में एक क्वेश्चन पेपर को पढ़ूंगा, कैसे क्या करूँगा। तो सबसे पहली ज़रूरी चीज़ है वो प्लानिंग। वो प्लानिंग आपको टेबल पर बैठते ही करनी है कि आप कैसे क्या करने वाले हैं, आज के स्टडीज़ को कैसे पढ़ने वाले हैं, वो काम आपको बहुत अच्छे से करना है। अब जब आपने ये काम कर लिया होगा, उसके बाद आप अपने पेपर को जैसे स्टार्ट करते हैं, पहला क्वेश्चन आप वो करते हैं जो आपको बहुत अच्छे से आता होता है, ताकि आपका आगे का इंप्रेशन बहुत अच्छा बने। तो सबसे पहले उसी टॉपिक को खोलिए जिसको आपको पढ़ने का मन करता है, जिसमें आपका इंटरेस्ट बनता है, उसी टॉपिक को खोलकर शुरू कर दीजिए और पढ़ना शुरू कर दीजिए। अब एग्जाम में आपने एक और चीज़ नोटिस की होगी कि आप हर दस या पंद्रह मिनट के बाद घड़ी को देखते हैं और देखते हैं कि यार इतना हो गया, इतना टाइम रह गया, इतना हो गया, इतना टाइम रह गया। तो उसी चीज़ को यहाँ पर भी फॉलो करना है, देखना है घड़ी में कि ओहो इतना टाइम हो गया, इतना बढ़ना है, मेरे को अपनी स्पीड बढ़ानी पड़ेगी, मेरे को अपनी स्पीड कम करनी पड़ेगी। तो उसी हिसाब से आपने देखा होगा कि अभी आपको एग्जाम के टाइम में कभी भी आपको ये नहीं लगा होगा कि मेरे को अब यहाँ पर अपनी स्पीड कम कर लेनी चाहिए। हमेशा आपको ये लगा होगा कि मेरे को यहाँ पर अपनी स्पीड बढ़ा लेनी चाहिए। उसी चीज़ को यहाँ पर फोकस में लाना है और यहाँ पर ध्यान देना है आपको कि अपनी स्पीड को दोबारा से उतना ही बढ़ाना है जितना आप एग्जाम में उस चीज़ के लिए बढ़ाते हैं। फील लीजिए कि हाँ आप पूरी तरह से एग्जाम में बैठे हैं, साइलेंस का एनवायरनमेंट बनाइए, शांति बनाइए, अपने आसपास किताबें लेकर बैठिए। एग्जाम में भले वो किताबें नहीं होती, आपके लिए आंसर शीट और पेन होता है, लेकिन आप कोशिश कीजिए कि उस एनवायरनमेंट को दोबारा से रिगेन किया जा सके। अगर आप कहीं साइकोलॉजी भी पढ़ेंगे तो उसमें भी यही लिखा होता है कि अगर आप अपने मेंटल जो एनवायरनमेंट को बना लेते हैं जिस हिसाब से, उसी हिसाब से आपकी बॉडी रिएक्ट करती है। तो आप पैनिक सिचुएशन बना लीजिए और सोच लीजिए कि दो हफ्ते बाद ही एग्जाम है, अब तो सारी दुनिया खत्म हो गई, मेरे पास दो हफ्ते बचे हैं कि मैं पंद्रह दिन की क्या स्ट्रेटेजी करूं। the social indian पे जाता हूं और वहां पर दो हफ्ते की स्ट्रेटेजी देख लेता हूं, दो हफ्ते में ही मेरे को सारी तैयारी करनी है और सब कुछ करना है, तो दो हफ्ते की मैं स्ट्रेटेजी देख लेता हूँ, चलो दो हफ्ते की पंद्रह दिन की स्ट्रेटेजी देख लेते हैं, दस दिन की स्ट्रेटेजी देख लेते हैं और उसी के हिसाब से तैयारी शुरू कर देते हैं और उम्मीद करते हैं कि शायद ये लॉकडाउन बढ़ जाए। तो अगर ये लॉकडाउन बढ़ जाता है तो आपके पास दो हफ्ते और होंगे और उन दो हफ्ते में आपकी तैयारियां लगभग पूरी हो चुकी होंगी। इतना ज़्यादा टफ चीज़ें आपके लिए नहीं है। तो तीन गुना कैसे पढ़ा जाएगा, शायद आपको अब तक ये बात समझ में आ गई होगी। उम्मीद करता हूँ आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि कल से आपको क्या करना है अपनी स्टडीज़ को एनहेंस करने के लिए। और ज़रूर सभी लोगों को शेयर कर दीजिए ये वीडियो, क्योंकि ये तो सभी के काम आने वाली चीज़ है कि आप अपनी पढ़ाई की स्पीड को कैसे बढ़ा सकते हैं। और मैं उम्मीद करूंगा कि इसको देखने के बाद आप एक की जगह तीन किताबें पढ़ने लग जाएं और ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें। ज़्यादा पढ़ेंगे तो ज़्यादा आगे बढ़ेंगे। इस वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं, मिलते हैं जल्दी नई वीडियो में नए tips and tricks के साथ। सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। लाइक तो आप लोग कर ही देते हैं। भारत माता की जय, जय हिंद।